दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Chandrayaan-3 के बारे में। अभी आज ही की ये न्यूज़ है दोस्तों, Chandrayaan-3 ने एक और सफलता हासिल कर ली है। 14 जुलाई को isro ने जो सतीश धवन स्पेस सेंटर है वहाँ से Chandrayaan-3 को लॉन्च किया था और ये कई पड़ाव में धीरे-धीरे आगे बढ़ रहा है अपने मिशन की तरफ, और उसी कड़ी में आज इसने एक और सफलता हासिल कर ली है। वो ये है कि Chandrayaan-3 सक्सेसफुली मून का जो orbit है उसमें एंटर कर चुका है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि 14 जुलाई को लॉन्च, अ, जो हुआ था हमारा, अ, Chandrayaan-3, वो अभी तक अर्थ के orbit में ही था और आज जो है वो मून के orbit में एंटर हो चुका है। मैं दोस्तों यहाँ आपको दिखाना चाहूँगा, ये न्यूज़पेपर में छपा है ये, Chandrayaan-3 successfully placed into lunar orbit says ISRO. साथ ही साथ ये ANI जो न्यूज़ एजेंसी है उन्होंने भी ट्वीट करके इसकी जानकारी दी है। इसमें लिखा है कि ISRO tweets Chandrayaan-3 has been successfully inserted into the lunar orbit. A retro burning at the perilunar was commanded from the mission operation complex Bengaluru. The next operation reduction of orbit is scheduled for August 6, 2023 around 23 hours. कहने का मतलब ये है कि isro ने ये जानकारी दी है कि हमारा जो Chandrayaan-3 मिशन है वो lunar orbit यानी कि चांद की जो कक्षा होती है उसमें एंटर कर चुका है। और कल से क्या होगा कि धीरे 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 जो orbit है उसको छोटा किया जाएगा और जो 100 किलोमीटर का जो, अ, रेंज है, अ, विद इन दी 100 किलोमीटर जो चांद की सतह है उससे उस orbit में वो धीरे धीरे उस पोजीशन में आ जाएगा। तो अभी तक क्या था दोस्तों जी, हमारा Chandrayaan-3 है ये अर्थ के orbit में ही घूम रहा था। ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि डायरेक्टली चांद तक, अ, इसको भेजना पॉसिबल नहीं था, इसलिए isro ने अभी कुछ चक्कर ये, अ, अर्थ लगा रहा था। और अब क्या है कि आज ये इसने एक स्टेप पार किया और अब ये मून के जो orbit है उसमें एंटर कर चुका है। इसमें दोस्तों आपको मैं ये भी बता दूं कि अभी तक Chandrayaan-3 ने लगभग 2/3 ऑफ द डिस्टेंस जो मून का है वो कवर कर चुका है। 14 जुलाई को जो, अ, isro का जो सतीश धवन जो, अ, स-, अ, स्टेशन है वहाँ से इसको लॉन्च किया गया था और आज 5 अगस्त को ये, अ, एंटर कर चुका है lunar orbit में। अब जो ये isro का मून मिशन है इसमें अब आने वाले समय में क्या होने वाला है, इसमें क्या होगा कि आने वाले कुछ सप्ताह तक क्या होगा कि orbit जो है, अ, जो Chandrayaan-3 जो मिशन है ये अभी मून के ही चक्कर काटता रहेगा और धीरे-धीरे क्या होगा अपना orbit कम करता जाएगा और इसको जो 100 किलोमीटर का जो रेंज है, अ, मून से उस orbit में लेकर आएगा खुद को।
उसके बाद दोस्तों क्या होगा कि लगभग मान के चलिए दस बारह दिन का समय लगेगा इस पूरे समय में। इस दौरान क्या होगा कि लून जो ये मिशन है, मून मिशन, ये एक सॉफ्ट लैंडिंग के लिए इस दौरान जो जगह है चाँद के साउथ पोल पे वो देखेगा कि उसको कहाँ पे सॉफ्ट लैंडिंग करनी है। और जैसी वो जगह मिलेगी अपने तय और निर्धारित समय में क्या होगा कि जो lander है वो ऑर्बिट से डी ऑर्बिट हो जाएगा और वो जो सॉफ्ट लैंडिंग के लिए धीरे धीरे वो नीचे उतरेगा। और इसका जैसा कि कहा भी गया है कि तेईस अगस्त को ये चीज़ होने वाली है, लेकिन isro ने ये भी कह रखा है कि अगर सब कुछ ठीक रहा तो, अगर मान लीजिए किसी तरह की कोई दिक्कत आ जाती है, मान लीजिए क्योंकि लूनर का वहाँ का मौसम कैसा है, वहाँ का एटमॉस्फेयर, टेम्परेचर, ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। अगर कोई चेंज आता है तो हो सकता है थोड़ा सा ये डिले हो जाए, लेकिन अगर सब कुछ ऑन टाइम रहा, सब कुछ ओके रहा, तो ये 23 अगस्त को ही जो है वहाँ पे लैंड हो जाएगा। अगर हम दोस्तों बात करें Chandrayaan-3 की, तो जैसा आपको पता है इससे पहले Chandrayaan-2 मिशन आया था, लेकिन वो किसी कारण की वजह से टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई थी, क्रैश लैंडिंग हो गई थी लास्ट मोमेंट पर ही, जिसकी वजह से Chandrayaan-2 जो है वो अनसक्सेसफुल रहा। लेकिन उससे सीख लेते हुए Chandrayaan-3 जो है वो बनाया गया। और इसका गोल क्या है Chandrayaan-3 का? इसका गोल ये है कि जो रोवर है उसको साउथ पोल पर लैंड कराना है हमें, ठीक है। और सिर्फ लैंड ही नहीं कराना है, जब साउथ पोल पे हम वहाँ पहुँचेंगे तो वहाँ की जो इम्पोर्टेंट वहाँ के जो सॉइल फॉर्मेशन है, वहाँ का एटमॉस्फेयर कैसा है, है ना, वहाँ पे क्या पॉसिबिलिटी है वाटर रिसोर्सेज की, इन सारी चीज़ों को एग्जामाइन भी किया जाएगा। आपको बता दूं कि मैं सतीश धवन स्पेस सेंटर जो श्रीहरिकोटा में है वहाँ से इसको 14 जुलाई को ये लॉन्च किया गया था। और जो लॉन्चिंग व्हीकल था वो L M L V M three था, जो कि हैवीएस्ट लॉन्च व्हीकल होता है, उससे इसको लॉन्च किया गया था। आ, जैसा कि आप सब यहाँ देख सकते हैं, Chandrayaan-3 जो हमारा मिशन है ये वो सैटेलाइट है जो कि भेजा गया है मून में। इसके मेनली 3 कंपोनेंट है, यहाँ पे आपको दिख भी सकता है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है वो है रोवर, ठीक है। ये रोवर जो है वहाँ जाके जो lander के साथ लैंड करेगा और उसमें से रोवर निकलेगा। ये तो दोस्तों अब ये तस्वीर जो तस्वीर है ये देख सकते हैं। इसमें पहली तस्वीर में दिखा रखा है कि किस तरीके से Chandrayaan-3 जो है वो धीरे धीरे आगे बढ़ेगा। तो ये सारी डिटेल आप देख सकते हैं, यहाँ पे बता रखा है कि किन किन डिटेल्स क्या पर्पज़ है Chandrayaan-3 का। कॉम्पोजिशन ऑफ लूनर सरफेस पता करना, प्रेजेंस ऑफ वाटर आइस वहाँ पे क्या है, हिस्ट्री क्या है लूनर लूनर की अभी तक की, हिस्टोरिकल थोड़ा सा साइंटिफिकली उसको रिसर्च किया जाएगा, और वहाँ का जो एटमॉस्फेयर है वो कैसा रहा है, ये सारी चीज़ें वहाँ पे देखी जाएंगी। तो ये सब कुछ जो है इसकी तैयारी की जाएगी। जैसे ही जो Chandrayaan-3 है हमारा वहाँ पे वो लैंड करेगा, ये सारी चीज़ें वहाँ पर फिर उसके बाद एग्जामाइन की जाएंगी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही रहने वाला है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक करिएगा। मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।